देश विदेश में अपनी स्ट्रैटेजी और बिजनेस कोलैबोरेशन के दम पर लगातार दिग्गज कारोबारी Gautam Adani का ग्रुप Adani group अपने पांव पसारा है। देश में अपना जलवा बिखेर रहे अडानी अलग-अलग देशों में भी अपनी मजबूत उपस्थिति दर्ज करा रहे हैं। हाल ही में Adani ports and special economic zone ने फिलीपींस में अपने विस्तार योजना का खुलासा किया और अब Adani group की कंपनी Adani green ने श्रीलंकाई सरकार के साथ एक अग्रीमेंट साइन किया है। चलिए वीडियो में ग्रुप के एक्सपेंशन प्लान के बारे में बात करते हैं, साथ ही कंपनी के नतीजों और शेयर के परफॉर्मेंस को भी एनालाइज करेंगे। नमस्कार, मैं हूं तन्वी सिन्हा और आप देख रहे हैं BIZ Tak। भारत और एशिया के दूसरे सबसे बड़े रईस शख्स Gautam Adani विदेशों में अपना एम्पायर खड़ा करने के लिए हर रोज एक नया कदम उठा रहे हैं। फिलीपींस के बाद Adani group की कंपनी Adani green ने श्रीलंकाई सरकार के साथ हाथ मिलाया है। दरअसल श्रीलंका गवर्नमेंट ने देश में विंड पावर स्टेशन स्थापित करने के लिए Adani green के साथ एक समझौते को मंजूरी दी है। डील में क्या है वो भी जान लेते हैं। दरअसल Adani Green Energy श्रीलंका के मन्नार और पुनेरिन में विंड एनर्जी स्टेशन डेवलप करेगी। श्रीलंकाई कैबिनेट ने Adani green की ओर से पेश किए गए प्रस्ताव के इवैल्यूएशन के लिए एक नेगोशिएशन कमेटी का गठन किया है। बता दें, renewable energy company Adani green को फरवरी 2023 में श्रीलंका के दो उत्तरी इलाकों में चार सौ चौरासी megawatt wind energy power plant को विकसित करने के लिए 442 मिलियन डॉलर के निवेश की मंजूरी मिली थी। श्रीलंकाई सरकार और Adani group के बीच विंड एनर्जी स्टेशनों को डेवलप करने के लिए 20 साल का समझौता हुआ है। एग्रीमेंट के अनुसार श्रीलंकाई सरकार Adani group को 8.26 सेंट प्रति किलोवाट घंटे का भुगतान करेगी। बता दें, इस डेवलपमेंट प्रोजेक्ट की घोषणा के बाद Adani green के शेयर में मंगलवार को उछाल आया। हालांकि दिन के अंत में ढाई फीसदी से ज्यादा की गिरावट के साथ ये 1720 के लेवल पर था। बता दें, अमेरिकी सरकार समर्थित इंटरनेशनल डेवलपमेंट फाइनेंस कॉर्प ने बीते साल यानी कि 2023 में श्रीलंका में एक कंटेनर टर्मिनल के लिए अडानी पोर्ट्स को लगभग पाँच सौ तिरपन मिलियन डॉलर का कर्ज दिया था। मालूम हो कि 2022 में आर्थिक संकट के बीच गंभीर बिजली कटौती और ईंधन की कमी का सामना किया था इसने, जिसके बाद इंपोर्ट फ्यूल खर्चों में बढ़ोतरी को कम करने के लिए रिन्यूएबल एनर्जी पहल में तेजी लाई जा रही है। Adani Green Energy के शेयर के परफॉर्मेंस पर नजर डालें तो Adani green ने पिछले पांच सालों में अपने निवेशकों को चार हजार दो सौ तिरानवे फीसदी का रिटर्न दिया है। एक साल में अठासी फीसदी, छह महीने में चौरासी फीसदी, वहीं एक महीने में दस फीसदी का नेगेटिव रिटर्न दिया है।
Adani green के आय में 9 फीसदी की अच्छी बढ़त रही है। दिसंबर तिमाही में 2311 करोड़ रुपए के मुकाबले मार्च तिमाही में Adani green की आय 2527 करोड़ रुपए रही है। वहीं Adani green का मुनाफा दिसंबर में दो सौ छप्पन करोड़ रुपए से बढ़कर मार्च तिमाही में 310 करोड़ रुपए हो गया, जो कि कुल 21 फीसदी का उछाल है। वहीं श्रीलंका से पहले Adani port and special economic zone ने फिलीपींस में अपने विस्तार योजना का खुलासा किया है। एपीसेज के मैनेजिंग डायरेक्टर करण अडानी ने फिलीपींस के राष्ट्रपति फर्डिनेंड मार्कोस जूनियर के साथ मुलाकात की और निवेश की योजना पर चर्चा की। एपीसेज लिमिटेड अपनी पोर्ट डेवलपमेंट स्कीम के लिए बातन पर विचार कर रहा है। अडानी पोर्ट्स ने बातन में 25 मीटर गहरे पोर्ट को डेवलप करने में दिलचस्पी दिखाई है। राष्ट्रपति मार्कोस ने फिलीपींस में एपीसेज विस्तार योजनाओं का स्वागत किया, साथ ही सुझाव दिया है कि इस पोर्ट से एग्री प्रोडक्ट्स को लाने ले जाने पर फोकस किया जाना चाहिए, जिससे देश की कृषि क्षमताओं का ज्यादा लाभ उठाया जा सके। Adani group के विदेशों में अपने बिजनेस एक्सपेंशन प्लान को लेकर आपका क्या कुछ कहना है, हमें कमेंट कर जरूर बताएं। वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर करना ना भूलें। साथ ही बिजनेस जगत की खबरों से अपडेटेड रहने के लिए बने रहे हमारे साथ और देखते रहे BIZ Tak.